करोना महामारी को लेकर यूपी सरकार जरूरत मंदों को राशन पहुचाने के लिए कित संक्लिप्त है और निर्देश जारी किये गए हैं लेकिन कुछ ऐसे हैं जो निर्देशों को पलीता लगा रही हैं कुछ ऐसी ही हर्दोई के विल्गराम में हुआ जहां सभासद की शिकायत पर सप्लाई इंस्पेक्टर ने कोटे की दुकान में अनिमता पाई और सील कर दिया इस मामले में काटेदार के विरुद बिल्गराम में एफ आई आर भी दर्श करवाई गई बिल्गराम नगर के महोला कासुपेट वार्ट नमबर 10 के साथ सभासद शक्पू खान ने राशन वित्रिण ना करने को लेकर सप्लाई इंस्पेक्टर से शिकायत की उन्होंने कहा कि काटेदार सुदामा देवी महोला कासुपेट के यहां से कस्बे के वार्ट नमबर 9 और 10 का राशन का वित्रिण कार कोटे से दिया जाता है सभासद शक्पू खान का आरोप है कि सुदामा देवी काटेदार दौरा नगर के लाभार्टिउ को राशन वित्रिण नहीं किया जा रहा था और दिन पर दिन धांतली हो रही थी पैसे लेकर काटेदार द्वारा वित्रण पर ची लाभार्टी को दी जा चुकी थी लाभार्टी घर से दो किलोमेटर दूर कोटे पर राशन लेने जाने के बाद भी राशन वित्रण नहीं किया जा रहा था शिकायत के बाद सप्लाई इंस्प्रिक्टर योगेश कुमार निमोके पर पहुचकर अनिमित्ता पाई जिसके बाद राशन कोटे को सील कर दिया गया इसके बाद काटेदार के विरुद एफ आई आर भी दर्च कराए गई हर दोई से समधा था शाहिद अली की रिपॉर्ट विल्ग्राम थाना श्वेत्र में सप्लाई इंस्प्रिक्टर योगेश कुमार द्वारा एक तारीर दी गई इसमें उन्होंने लिखा है कि वार्ड नमर 17 जो मलकंठ कस्भा विल्ग्राम का रने वाला है सुदामा नामर उचित दर्विक्रेता है उसने जो है कुछ निमित् इन श्ञाने करने रहें चेका जिए कि मैं गया मखा रहा रहें बाटते बाटते नोड़े लदकारीं हमारे साथ नगरपाल का के मखूद थे उनकी मखूद्वी में रासन बटना था उन्होंने बातों का भी बाटते काईते दो बजे तक उनूने रासन विट्रवएं नहीं उन्होंने बिले कर लिया हमारे साथ, पब्लिक को पचास आद्मियों को कल रासन विला उसके बाद कोई रासन नहीं किया लिए बैल इकन को क्लिक कर हमारी चैनल को लाइख, शेर और सब्सक्राइब करें थैन्ने वाल राजगराना और जोती गादन आजे बीडी बैंक्वेट एंटरप्राइब